कंस्ट्रेंट रिलेशन तीन चार तरह के कंस्ट्रेंट रिलेशन होते हैं जिसमें से एक दू तरह के हमने बात कर ली थी जैसे सबसे पहला कंस्ट्रेंट है that is called as रॉड कंस्ट्रेंट जिसको मैंने लास लास में समझाया था जिसका एक बहुत ही सिंपल और छोटा सा लॉजिक है और क्या है वो लॉजिक? क्या है लॉजिक? अगर मैं दो पॉइंट्स रॉड पर ले लो तो इन पॉइंट्स के पास वेलोसिटी अलग-लग डिरेक्शन में और अलग-लग बैंगनेटी उट की हो सकती है पर उन वेलोसिटी का रॉड के लोग जो कॉंपोनेंट है वो सेम होगा क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो रॉड की लिंथ कॉंस्टेंट नहीं रह पाएगी रॉड तूट जाएगी, इस रॉड नोट? तो रॉड कंस्टेंट जो हमसे कहता है, वो यह कहता है कि किसी भी परिस्तिती में, माल लेते हैं अगर ये कोई रॉड है, है ना भी? तो अलग-लग पॉइंट के पास अलग-लग वेलोसिटी हो सकती है उसमों कोई प्रॉब्लम नहीं है पर ऐसे अलग-लग पॉइंट के पास जो अलग-लग वेलोसिटी होगी उसका मैं along the rod जो component निकालूगा माल लेते हैं किसी पॉइंट के पास इस डिरेक्शन में कोई वेलोसिटी है वी है, है ना भी? और माल लेते हैं कि ये जो पॉइंट है इस पॉइंट के पास इस डिरेक्शन में कोई वेलोसिटी है वी भी, ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा बिल्कुल हो सकता है और अगर आप थोड़े समझदार हैं तो ऐसा तब होगा जब ये rod, rotation और translation का combination करेगी अगर ये rod के वल translation करती ही तो सभी पॉइंट के पास सेम वेलोसिटी होती है translation का मतलब ये होता है translation शब्द का क्या मतलब है? सभी लोग identical linear motion कर रहे हैं इसलिए अगर कोई body translate करे तो हम पूरी body के motion को उसके center of mass से replace कर सकते हैं center of mass को study कर लें, पूरी body को study हो गया एक car सड़क पर जा रही है ये car है और ये सड़क पर जा रही है ऐसे किस तरह के motion का example है? translation क्या मतलब है इस बात का? कि car के अंदर जितने भी particles हैं जितने भी point हैं क्या वो सभी इसी velocity से चल रहे होंगे है ना? हैंस हम क्या करें? car के different particles को study करने की बज़ा है center of mass को study कर लें तो क्या पूरी car की study हो गई? अरिविद में? correct है? हैंस है translatory motion होता है translatory motion translatory motion की analysis center of mass की study से हो जाती है इसलिए mechanics में rotation chapter से पहले आप जो भी बढ़ रहे हैं वो actually particle के लिए है बले ही वो body की बात करता हो पर वो particle के लिए ही है इसलिए अपन जो भी equations लिख रहे है जाए V is equal to U plus 80 की equation हो जाए F is equal to MA की equation हो ये actually particle के लिए लिखी गई है और अगर body है तो फिर ये equation किस के लिए हो जाती है? center of mass के लिए कब तक ऐसा? जब तक rotation नहीं हो रहा है जब तक rotation नहीं हो रहा है तो center of mass से पूरी body को replace symbolically कराया जा सकता है कोई फरक नहीं पड़ता है जिक कि जे rotation translation अगर दोनों हो तो फिर इस तरह की कोई परिस्तिती पैदा हो सकती है अब ये rod का अगर आप motion थोड़ा से imagine करें तो ये rod घूम भी रही है और चल भी रही है तो इस तरह की कोई स्थिती पैदा हो सकती है तो हो तो सकता है ऐसा अगर ऐसा हो गया तो rod constant जो हमसे कहता है वो ये कहता है कि along the rod along the rod जो component बनेंगे वो same होने चाहिए which simply means कि अगर ये वाला angle इस moment of time पर theta A है और ये वाला angle इस moment of time पर theta B है तो V और VB में कैसे संबंद होगा VA cos theta A बराबर VB cos theta B logic पकड़ ना formula reading कोशिश मत करो logic पकड़ो क्या है logic along the rod velocity के component बराबर होंगे जिसको दूसरे शब्द में कहूँ तो along the rod relative motion नहीं हो सकता है जिरो होना चाहिए along the rod relative motion नहीं हो सकता तो rod constraint एक शब्द एक लाइन में rod constraint का मतलब कोई मुझे समझा है तो क्या मतलब है उसका along the rod relative motion नहीं हो सकता है अरेविद में correct है तो rod constraint का मतलब है no relative motion no relative motion along rod क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो क्या हो जाएगा सोचो अगर B का जो component VB cos theta B अगर उसकी value VA cos theta A से जादा हो गई तो rod की length के along इन दोनों के बीच की जो दूरी है क्या ये दूरी बढ़ जाएगी वो तब ही हो सकता जब rod तूट जाए या अगर VB cos theta B की value VA cos theta A से कम हो गई तो क्या होगा तो ये rod compress हो जाएगी और अगर ये rod rigid है rigid का मतलब है ना तो इसकी length बढ़ रही है ना इसकी length कम हो रही है अगर ये rod rigid है तो क्या VB cos theta B बराबर VA cos theta A होना ही चाहिए है ना? समझ रहो? जैसे train कोई चल रही हो track पर तो क्या हर bogey का parallel to the track जो component है theta A बराबर VB cos theta B इसको बोलते हैं rod constant ये पहले तरे का constant है और बहुत ही useful है चोटे-चोटे questions इस पर बन जाते है इसमें आप rod constant का इस्तमाल करेंगे चिक के जी? अच्छा दूसरा जो constraint है वह है string constraint इसको भी last class में उठाये था मैंने string constraint दूसरा constraint है string string constraint string constraint से मेरा मतलब है क्या मतलब है मेरा? string constraint से मेरा मतलब है कि अगर मैं किसी block और किसी string की situation को imagine करूँ ऐसे तो धागे को मैंने block से बाढ़ रखा है कुछ ऐसे है ना भी? तो imagine करो कि फरिस्थिती कुछ ऐसी है कि ये तो है फर्ष ऐसा और आप धागे को खीच रहे हो ऐसे किसी velocity V से और block इस जमीन पर चल रहा है किसी velocity U से तो क्या V और U अलग अलग हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं है ये V string velocity है और ये U block velocity string velocity string के लेंद के लोंगे block velocity ground के पार लेले क्या ये दोनों अलग अलग हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं ठीक है जी? पर चुकि धागा block से बना हुआ है तो क्या V और U में कोई संबंध होगा? constant relation का मतलब ही होता है कि कोई मजबूरी है और उस मजबूरी के कारण relationship निकलेंगे जैसे यहाँ A और B की क्या मजबूरी है? दोनों रोड पर हैं हैंस एक relationship निकला similarly यहाँ भी V और U की क्या मजबूरी है? कि string block से बंदी हुई है चुकि string block से बंदी हुई है सोच के देखो कि block की velocity का string के लोग जो component होगा माल लेते हैं कि ये जो angle है ये angle है theta तो block की velocity का string के लोग कितना component होगा? U cos theta अगर U cos theta V के बराबर नहीं हुआ अगर U cos theta V से बढ़ा हो गया तो क्या होगा? block string के direction में string से ज़्यादा displace कर जाएगा अगर ऐसा होगा तो string slack कर जाएगी दीली पड़ जाएगी और अगर U cos theta के value V से छोटी हुई तो क्या होगा? तो धागी की velocity ज़्यादा होगी और block की velocity का component धागे के direction में कम होगा धागा तेज चलेगा, block दीरे चलेगा along the direction of string धागा तूट जाएगा अरिविद में? correct है? ये इसका mechanism है नहीं सहोंच में आता है भाड में जाएगा आपके वल एक दिमाग को एक बात को दिमाग में बढ़ा लें कि block की velocity का string के direction में component string velocity के बराबर होगा block की velocity का string के direction में component string velocity के बराबर होगा hence V should be equal to U cos theta are you with me? correct है? block की velocity का component string के direction में string के direction में गर मिले दाओ बनेगी वी बराबर यू स्थीता, समझ रहे हो, बात समझ रहाती है, करेक्ट है, क्या इसी को मैं ऐसा भी कह सकता है, थाँ अच्छा अठी के ऐगर मैं ऐसा कर लूँ भी वी कोस थिटा बराबर यू भी कॉस थिटा मतलब string की वेलोस्टी का component block की velocity के direction में बराबर करने। तो ये गलत एक question. क्यों गलत है? क्यों गलत है? क्यों गलत है? क्यों गलत है बोलो? Component टोड़ना है? Block की velocity का string में तोड़ना है? या string की velocity का block में तोड़ लो अगर मैं string की velocity का block के direction में component तो तो क्या बनेगा V cos theta बनेगा तो क्या V cos theta बराबर यू भी होना चाहिए यह बिलकुल गलत है यह इसलिए गलत है क्योंकि इस relationship को लिखने के लिए आपके पास कोई logic नहीं है हां इसको लिखने के लिए logic है फटाफट बताओ logic क्या है हां बोलो शाबश string के direction में block और string के बीच relative motion नहीं हो सकता है string के direction में block और string के बीच relative motion नहीं हो सकता है क्योंकि अगर हुआ तो क्या हो जाएगा या तो string ढीली बढ़ जाएगी या string तूट जाएगी क्या है concept क्या है along the direction of string no relative motion अरिविद्मी correct है जैसे यहां मैंने concept बता है no relative motion along rod ऐसी string constraint किस basic सिद्धानत पर काम कर रहा है string के direction में no relative motion right तो इसका जो concept है वो है no relative motion along string एक line में समझ लें बस no relative motion along string तो आपको खुदी समझ में आ जाएगा कि v बराबर u cos theta लिख सकते हैं v cos theta बराबर u नहीं लिख सकते हैं अरिविद्मी क्यों कि concept क्या है concept है no relative motion along string तो क्या compulsory string के direction में component तोड़ने पड़ेंगे इस पर बहुत खूबसूरत और बहुत मुश्किल दिखने वाले questions बन जाते हैं दोनों रस्तियों को v v velocity से खीचा जा रहा है जैसा चित्र दिखा रहा है consequence क्या होगा क्या ब्लॉक बाइसा उपर जाएंगे सचो आप गड़े में फस गएंगे आपको दू रस्तियों से बांद कीचा जा रहा है आपका क्या होगा आप उपर जाएंगे तो इस रस्ति को v से खीच रहा हो मैंसे इसको v से खीच रहा हो ये ब्लॉक उपर चलेगा किसी instant of time पर question कहता है कि ये वाला angle और ये वाला angle अगर theta है और अगर ब्लॉक उपर जा रहा है किसी speed u से तो मुझे फटा-फट इस moment पर v और u में संबंध बता दो u cos theta is equal to v चीक है जी अब मेरा एक दूसरा logic समझो ये string v से जा रही है ठीक है जी ये string v से जा रही है ऐसे ये string v v से जा रही है ऐसे कोई दिक्कत नहीं है अपन इन दोनों velocity के component तोड लेते है तोड सकते हैं component तोड़ने में कौन रोकेगा हमें component तोड़ा v cos theta v sin theta v cos theta v sin theta v sin theta v sin theta कट गए उपर की तरफ कितना component आया 2 v cos theta तो ये लो relation है 2 v cos theta बराबर u ये गलत है आप मुझे बताओगे क्यों बोलो शाबाश ये गलत है देखने में तो काफी ठीक लग रहा है अब तक तो ये करते हैं थे जीवन में ये रही velocity भी दो component तोड ली ऐसे ऐसे ये v cos theta v sin theta इसके भी v cos theta v sin theta v sin theta कट गए v cos theta v cos theta जोड़ गए हैंस upward direction में कितना component आया 2 v cos theta और ये भी तो upward ही जा रहा है हैंस 2 v cos theta बराबर ये ये गलत है क्यों कि बोलो शाबाश क्यों कि आपने string constraint का इस्तेमाली नहीं किया आप तो अपने मन से कुछ भी कर रहे हो किसने का आप से vertical direction में relative motion जीरू है आपने string की velocity जो vertical direction में थी 2 v cos theta यहां तक सही है block की velocity जो vertical direction में थी you यहां तक भी सही है आपने इन नोनों को कैसे बराबर कर दिया क्या मेरी बास समझ पर है क्योंकि जो constraint है वो तो हमसे कुछ और ही कह रहा है वो क्या कह रहा है वो कह रहा है string के direction में relative motion नहीं होगा तुम तो अपने मन से किसी भी direction में relative motion जीरू तुम तो y direction में relative motion जीरू कर रहा है भाई क्यों concept तो कुछ और ही है तुम कुछ और ही कर रहे है तो answer कह से आएगा concept क्या है string के direction में relative motion नहीं होगा अब देखो सही तरीका क्या है सही तरीका यह है कि block u से उपर दा रहा है और अपने को क्या करना है block की velocity का string में component तोड़ना है तो block की velocity u का string में component कितना तूटेगा u cos theta जो किसके बराबर होगा v के बराबर कानी खत्म होगी v बराबर u cos theta समझे logic समझे क्यों गलत है यह और यह क्यों सही है समझे ना क्योंकि जब आपने दोनों को बराबर किया तो इनको बराबर करने का कोई logic नहीं है है ना यह reason है और यह बहुत ही कम बच्चों को समझ माता है इस वज़े से string constraint कभी clear ही नहीं हो पाता है और छोटे-छोटे questions होते हैं बिल्कुल free fund के leddo है यह है इनको भी नहीं खापाता बिचारा बच्चा क्योंकि एक line समझ नहीं थी और वो यह थी no relative motion along string बस इसके लाव कोई समझना ही नहीं था एक चीज समझ नहीं थी बस string के दिशा में relative motion नहीं होगा string के direction में relative motion नहीं होगा समझ गए? string के direction में relative motion नहीं होगा इसको बोलते है string constraint अच्छा जे, फिर एक और तीसरे तरह का constraint है, उसको बोलते हैं, wedge constraint wedge constraint एक और तीसरे तरह का constraint है, इसको बोलते हैं, wedge constraint इसको समझ लो, यह भी बहुत आसान है इसको समझने के लिए, मैं एक example ले रहा हूँ, और उस example में कुछ ऐसा है कि यह एक inclined plane है, ऐसा, जैसा कि diagram में ने दिखाया और इस inclined plane के उपर, एक vertical rod है, जो कि कुछ इस तरह से है, ऐसा कुछ और मालने थे हैं कि inclined plane का जो angle है, वो है theta, inclined plane ground पर है, कुछ इस प्रकार से, ऐसा, और यह जो rod मैं ने दिखाई है, यह rod दो vertical walls के बीच में है तो एक vertical wall यह है, और एक vertical wall यह है, और rod दो vertical walls के बीच में फसी हुई है, slip कर सकती है बस, ऐसा, ऐसी कुछ परिस्तिती, imagine करो, एक rod जो दो vertical walls के बीच में है, और एक inclined plane यह wedge जैसा जो जमीन पर रखा हुआ है, ठीक, आप मुझे दोनों के अलग-अलग पहले motion बताओ, अपना यह कैसा चलेगा, ground के parallel, ठीक है जी, और यह अगर चलेगा, तो कैसा चलेगा, केवल उपर नीचे vertical क्योंकि दोनों दीवालों के बीच फसा हुआ है, एक ball हो, इसको दो दीवालों के बीच, अगर imagine किया जाए, तो ball का motion केवल कैसा हो सकता, vertical, horizontal motion तो नहीं हो सकता, तो वो जो rod है, उसका motion केवल vertical हो सकता है, और वो जो inclined plane हो, उसका motion केवल horizontal हो सकता है, अरेविद में, कानी सोज माती है, correct है, माल लेते हैं कि यह जो inclined plane है, यह inclined plane इस direction में, किसी velocity u से, किसी instant of time पर जाता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, और यह rod downward direction में, किसी velocity v से, आती हुआ दिखाई है, है ना, हैंस, let us try to find out what is the relationship between we and you, we और you के बीच में क्या संबन्ध होगा, let us try to find out, let us try to find out, अब देखना मज़ेदार बात, बहुत मज़ेदार बात, और बहुत ही मज़ेदार चीज, समझ में आ गया तो बस मज़े ही आ जाएगा, आप अगर ground पर खड़े होकर देख रहे हैं, तो आपको यह अलग चलता दिख रहा है, यह अलग चलता दिख रहा है, दो दो लोग च चलेगी गोलो सोचो imagine करो, inkline plane के frame में चला गया, तो inkline plane तो रुख गया ये तो रुख गया और इसके उपर rod चल रही है, बता सकते हो rod अगर inkline plane के उपर चले तो rod का motion या तो parallel and up the plane होगा, या parallel and down the plane होगा, दो ये possibility हैं सोच के देखो, सोचो किसके frame से, inkline plane के frame से, हैंस inkline plane के frame से, अगर मैं rod को देखो, तो rod का motion कैसा दिखाई देगा, या तो parallel and downward, या parallel and upward, अरिविद में, हैंस एक काम करते हैं, inkline plane के frame से rod को देखते हैं, relative motion के फंडे अपने को पता हैं तो velocity of A with respect to B would be velocity of A minus velocity of B हैंस inkline plane के frame से, अगर मैं ना rod को देखा तो ये वाला U वेलोस्टी तो reverse हो जाएगा ये V वाला वेलोस्टी तो जाएगा, हैंस vector diagram के तुरो अगर आप समझें, तो ये U वाला वेलोस्टी तो reverse हो जाएगा इसे और V वाला वेलोस्टी तो जाएगा जो मैं समझाना चाह रहा हूँ, अगर आपको समझ में आ गया है, तो आपको बेसिक बाद जो समझ में आनी चाहिए, वो यह है कि U और V का जो resultant है, वो इस inclined plane के parallel आना चाहिए, क्योंकि इनक्लाइन प्लेन पर अगर कोई आद में खड़ा हो जाए, ऐसे अगर कोई आद में खड़ा हो जाए, तो उसको वो जो रॉड है, वो रॉड या तो नीचे जाती भी दिखाई देगी, या उपर जाती भी दिखाई देगी, अरिवित में, parallel to the inclined plane, hence, inclined plane के फ्रेम से अगर मैं of the road as seen by this person, या आदमी यही वेलोस्यों तो देखेगा, और क्या यह पार्लर to the inclined plane होगी, बिल्कुल होगी साब, है ना, hence, अगर येवला अंगल थीटा है, उस चित्र में अगर येवला अंगल थीटा है, तो क्या येवला अंगल भी थीटा ही होगा, alternate angle है, ऐसा होने के कारा स्राइन बताओ अधाओ फडापट टेन थीटा बरावर कितना? V by you, बलो, 10 थीटा बरावर कितना V by you, सोमझ मातिवाध मेरी, 10 थीटा कितना V by you, सुन थीटा कितना V V by U, यह relationship आ गया, किता हमाँ, समझान हो, 10 theta पराबर, V by U, ज़ी बतने, इसमें कोई शक करने की बात ही निए, इसमें कोई शक करने की बात ही नि, हाँ, शाबाज, बहुत बढ़ी बात करी तो नहीं, एक्चुल जो कंस्टेंट है वो यह है कि क्योंकि फिजिकली रॉड और इस वेज का या इस इंक्लाइन प्लेन का कॉंटेक्ट छूट नहीं रहा है, है ना, रुकी हुई सर्फेस उगई वो तो रुकी हुई सर्फेस पर चल रहा है, हैंस पारलल टूद इंक्लाइन प्लेन चलता हो, दिखाएट देगा, समझ रहे हो, करेक्ट है, हम बहुत ही इंपोर्टेंट बातें कर रहे हैं, क्योंकि ये एक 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 लाइन के आंसर है और ये खुब नंबर देंगे आपको फेपर में, और ये एक एवरेज बच्चे को बिल्कुल समझ में नहीं आता है, क्योंकि वो बिचारा कभी समझ नहीं, या तो उसको बिचारा को सम्झाए नहीं जाता है, या वो वो पॉशचिश नहीं करता है, समझ नहीं कि दोनों ऐसे कोई बात हो सकती है, वो रट लेता है, अच्छा ये हो तो ये हो जाएगा, ये हो तो ये हो जाएगा, रटलो कि तーハ भी एगजाम है तो नए टाE nephew अएगा. किता रटो कि तर अगे physics है न ये है? गुष्टिक्स भाइजें है तो in-fiinate pipeline बना सकता हूँ मैं है ना, तो question wise अगर आपने इसको समझने की कोशिश की तो आप पागल हो जाएंगे पूरी तरीके से, यह तो ऐसा हो गए जो कोई dictionary आद करने की कोशिश करें, पागली हो जाएगा वो, शब्दों की, शब्दों तो कुछ भी बना सकते हैं, शब्द तो un-infinite हैं भाई, है ना तो wedge constraint जो बहुत ही मज़ेदार है और interesting है, अब इस पर देखो कुछ अच्छे question बनाई जा सकते हैं, जिसमें से एक जो थोड़ा सा मुश्किल है, वो है कुछ ऐसा, तो अब मैंने आपको दिखा दिया है, दो wedge और एक स्फेर, तो ये दो wedge हैं, ये wedge भाई साभ हैं A, ये wedge भाई साभ हैं B, और ये माल लेते हैं अंगिल है 30 degree का, ऐसा, दो wedge और एक स्फेर मैं इस चत्र में दिखा रहा हूँ, ठीके जी, and right now, इस समय, ये जो wedge है, ये wedge इस दि आपको बताना है कि वो जो स्फेर है, उसका स्पीड क्या होगा, what would be the speed of the sphere, आपको बताना है कि स्फेर का स्पीड क्या होगा, फड़ो मुश्किल है ये हैं, अधासान नहीं है, क्योंकि अब इसमें एक नहीं, दो-दो कंस्टेंट है, what would be the speed of the sphere, दो wedge, ए और भी, ऐसे से चल रहा है, आपको बताना है, what would be the, कई से करोगे, क्या करोगे, सबसे पली बात जो सांज मानी चीए, वो ये कि स्फेर के पास, velocity, किस डिरेक्शन में होगी, वर्टिकल, होरिजॉंटल या कैसे, स्फेर के पास, दोनों होगी, दोनों होगी, that could be the safest thing, मुझे क्या पता, मुझे क्या पता, यह तो पकाई ना, कि इस प्लेन से बाहर तो नहीं हो जकती, is or not, तो इक काम करते हैं, मान लेते हैं, जो स्फेर है, जो स्फेर का सेंटर है, उस स्फेर के सेंटर के पास, इस direction में कोई velocity है U और इस direction में कोई velocity है V माल लेते हैं तो जो question ने पुछा है उसका answer क्या हो जाएगा under root of V square plus U square तो let us imagine velocity of sphere velocity of sphere या speed of sphere is under root of V square plus U square क्या आप यहां तक मेरे साथ हैं मैंने क्या कर लिए मैंने X component और Y component माल लिया X component माल लिया कितना U Y component माल लिया कितना V ground कौन से frame से round frame से बोलो ठीक अच्छा जी अब A के करके देखें A वाले incline plane के frame से अगर आप sphere को देखें और बस एक second के लिए आप A बन जाए बन जाए A बन गए और अब A पर एक आदमे को ऑसरे एक खडा करतें और Sphere को देखें आप मजे बताएं सोचके कि Sphere का motion आपको कैसा दिखाई देगा A के frame से A के frame से अगर अपन Sphere को देखें यह A है A को रूग दिया A के frame से अगर हम Sphere को देखें तो Sphere का motion कैसा दिखाई देगा Vertical शाबाश क्योंकि स्फेर इस दीवाल को गिस्ते वनीच आए सोच के देखा बोलो A के फ्रेम से अगर आप स्फेर को देखोगे तो स्फेर का मोशन A के फ्रेम से ऐसा दिखाई देना चाहिए यह तो रुका हुआ है चिके इसका यह मतलब हुआ कि Sphere और A के बीच horizontal direction में कोई relative motion नहीं होगा. इसका यह मतलब हुआ कि U की value 2 होगी. बोलो? अगर U की value 2 होगी तभी तो A के frame से जब मैं Sphere को देखूँँगा तो इसका velocity vertically downward direction में V दिखाई देगा. समझ गए कि नहीं मेरी बात? बोलो? से बात है. Hence U की value कितनी होगी? 2. U की value होगी? 2. समझ गए? U की value होगी? 2. क्यों? क्योंकि दोनों के बीच कोई horizontal direction में relative motion नहीं है. जैसे rain man में नहीं होता एक आदमी 10 मिंट पा सेकिंट से भाग रहा है और देखता है कि rain vertically downward गिर रही है इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि rain का horizontal component और आदमी की horizontal velocity सेम होनी चाहिए. तब ही rain vertical direction में गिरती हुए दिखा ही देगी उसको. Hence U का जो value है ये मुझे पता चला कि U का value है 2. एक conclusion आ गया. समझ मानी चाहिबा तबी. तो आदा incline plane से अगर आप sphere को imagine करें. ये है sphere और sphere को imagine करें. तो sphere के पास इसे direction में और इसे direction में जो velocities हैं. बी के frame से. फटावट बताओ कितने कितनी हैं. तो बी के frame से sphere को देखें. तो बी के पास 3 meter पा सक्ट की velocity थी. बैकवर्ड बी के और vertical velocity कितनी हुई. वी. वो तो पता नहीं मुझे वी. है ना? है ना? और बी के frame से sphere का motion कैसा होगा? parallel to the incline plane. parallel to the surface of it. hence इन दोनों भाई साब का resultant किस direction में आना चाहिए? इन दोनों भाई साब का resultant parallel to the surface आना चाहिए? आना चाहिए कि नहीं. बी के frame से sphere को देख रहे हैं. स्वेर लोड़कता हो देखाई देगा उसी surface पर नीचे की तरफ. इसका मतलब उसका velocity कैसा होगा? surface के parallel. hence 5 और वी का जो resultant है. क्या वो surface के parallel होना ही चाहिए? ये angle 30 degree दिया हुआ था question है. hence के ये वाले भाई साब 10 30 degree which is equal to 1 by root 3. समझ गए? तो वी का value कितना हो गया? 5 by root 3. अभी आपके पास U है, आपके पास V है. hence जो question ने पूछा था, उसका जवाब है under root of V का square which is 25 by 3 25 by 3 plus U का square which is 4. सही पत है? जोड़ देंगे सब को ठाके है. चाड़ती है 12, 12 और 25 कितना हो गया? 37. तो root 37 by 3 आंसर हो गया. ये जवाब है. समझे? समझे मैंने किस तरीके से wedge constraint का दो बार इस्तमाल किया है. एक बार A के लिए, दूसरी बार B के लिए. समझे? एक बार A के लिए, दूसरी बार B के लिए. एक बार इस्तमाल दो बार किया है, एक बार. और A, दूसरी बार. एक बार B, simple, as simple as that. एना भाई? ऐसा है. इस इस वाल दूसरी आपके से wedge constraint, simple. ये wedge constraint है. कितना आसान? बहुत मुश्किल है? बहुत मुश्किल है. इसको समझो. दो प्रकार की पुली होती हम जानते हैं. कौन-कौन सी दो प्रकार की पुली हैं? fixed and movable. दो प्रकार की पुली है, fixed and movable. जैसे, for example, क्यों हाईगी उक्योली? उक्योली तो 2 है, बिटा. ground frame एज से पूच्छाना उसने के विलॉ स्थी उसने के थाच्ड मूश्टी? बहुत है. वह तो relative frame से थाच्ड मूश्किल उसने देखा ना, इसके बी-के फ्रेम से देखा, बी-के फ्रेम से पुछी है? ground frame से और यह V you, you और V, किसके frame से है ground frame से हमसरे हो ना? तो शुरू मैं हैं से हमाने ground frame से है, और फिर दो frame में जाके उनकी values निकाली हैं, लग लग जाके हैं है ना? ऐसा है हा जी, तो देखें जरा, तो situation ऐसी है कि ये एक fixed pulley है इसको fix कर रखा है मैंने उपर से ऐसे और इस fixed pulley पर दो block है जो जूल रहे हैं इधर उदर चल रहे हैं एक essay और एक essay ये दो block है ठीक ऐसे ठीक है जी let us imagine ये A और B करके दो block है इसका acceleration downward direction में अगर A है ये block अगर A है तो क्या जो B block है इसका acceleration बता सकते हो किदर होगा B का acceleration किदर होगा उपर होगा जानते हैं तो B का acceleration upward direction में होगा और कितना होगा A ही होगा है ना हैंस अगर आप इस diagram को ध्यान से देखे हैं तो आपको एक बड़ी मज़दार बात समझ में आएगी कि acceleration of A is equal to minus acceleration of B देखो दियान से vector wise क्योंकि magnitude बरावर है direction reverse है acceleration of A is equal to minus acceleration of B इसका यह मतलब होगा कि अगर कोई fixed pulley हुई fixed pulley हुई तो उस fixed pulley से इधर उधर जो दो blocks लटके हुए होगे वो equal and opposite acceleration पर होगे obviously यह अगर A से नीचे जा रहा है तो इसको इसे उपर आना होगा equal and opposite acceleration होगे और उनके भी जो संबंध होगा वो यह होगा यहां तक बास समझ में आती है अच्छा जी परेशानी तब हो जाती है जीवन में जब pulley movable हो जाए तो अगर कोई movable pulley हो तो समस्या हो जाएंगी तो यह माल लेते हैं कोई movable pulley है और यह pulley का center upward direction में किसी acceleration से चल रहा है जिसको मैं बोल रहा हूँ AP acceleration of pulley pulley उपर जा रही है है ना बे और again pulley से फिर दो block लटके हुए है A और B जैसा कि उस चित्र में था तो यह block है A और इधर दूसरा block लटका हुआ है यह block है B है ना तो pulley उपर जा रही है किसी acceleration AP से या किसी भी दिशा में जा रही है किसी acceleration AP से vector में दिखा दिया हमेने और यह A और B दो लोग है चिक है जी तो अचल यह A और यह B चिक अच्छा जी A का acceleration उपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है कहीं भी हो सकता है मुझे नहीं पता कहा है A का acceleration कहीं भी हो सकता है माल लेते हैं A का acceleration ground frame से है AA as a vector तो क्या सारे cases अपने आप cover हो गए B का acceleration भी उपर नीचे कहीं भी हो सकता है Hence, let us imagine acceleration of B is AB as a vector vector लेते ही उपर नीचे सारे cases अपने आप cover हो गए तो मैंने तीनों को vector लिख रखा है so that मैं सभी प्रकार के movable pulley के cases को एक ही डाइग्राम से रिप्रेजेंट कर दो तो pulley का acceleration है AP A का acceleration है AA और block B का acceleration है AB आपको जो केवल एक बास समझ मैंने चाहिए वो ये कि ये तीनों ही acceleration कौन से फ्रेम से हैं गराउंड फ्रेम से ये तीनों acceleration गराउंड फ्रेम से हैं कोई गराउंड पर खड़ा आदमी देख रहा है और ये तीन acceleration उसको दिखाई दे रहे है हमारा objective ये है कि इन तीनों में क्या संबंध होगा हम वो निकालना चाहते है क्या आप समझ रहे हैं कि AA और AB की कुछ भी values हो सकते हैं और कुछ भी direction हो सकता है कि ऐसा नहीं हो सकता कि AA भी उपर की तरफ हो AB भी उपर की तरफ हो सोच के तरफ हो इमारजन करो मैं फुली को भुट तेज़ एक्सलेशन सो उपर की चूँ तो कि दौनों ब्लॉक ऊपर जा सकते हैं क्या बिलकुल जा सकते हैं और कैसा भी हो सकता है कि एक उपर जाता हो दूसर नीचे जाता हो पुली उपर जाते हो पर हमारे पास एक आसान चीज थी पहले अब जनाहिन दोनों को गंबेर करें समझ मैं कि ये कितना आसान है और ये कैसा राक्षस जैसा है इसमें तो बहुत ही आसान है ये उपर जाएगा बिचारा गरीब तो इसको नीचे जाना ही पड़ेगा और सेम एक्सेलरेशन से और यहां तो कुछ भी हो सकते हैं ये तो बदमाश है बहुत ज़्यादा तो एक काम करते हैं इस बदमाश को अच्छा बच्चा बना देते हैं बता सकते हो कैसे पुली के फ्रेम में चले जाते हैं पुली तो चल रही है, वोई तो समस्य है, पुली के फ्रेम में चले जाते है, पुली के फ्रेम में जाते ही, क्या पुली रुक गई है, पुली रुकते ही हमारी पुरानी दोनिया वापेसा की, बलो, समझे के मेरी बात, समझे के मेरी बात, समझे रो, फ्रेम से जाना कितना तो मैं पुली के फ्रेम में चला गया, पुली को तो यही रोख दिया, जसके फ्रेम में चले जाए उसको रोख दिया पनने है ना, और पुली के फ्रेम में जाने के बाद, अब यह जो A था और यह जो B था, इनके फटा-फट मुझे एक्सेलरेशन बताओ, now what would be the acceleration of A with respect to पु and acceleration of B with respect to पुली कितना हो जाएगा, AB minus AP, में लिख रहा हूँ, acceleration of A with respect to पुली is equal to कितना, ground frame से acceleration of A minus acceleration of पुली, बोलो भई, simple, similarly, acceleration of B with respect to पुली from ground frame is acceleration of B minus acceleration of पुली, यह तक भी सोँझ माना चाहिए, है ना, और आपको जो मज़दर्बा सोँझ मानी चाहिए, होई सोँझ मानी चाहिए, कि अगर पुली के फ्रेम से यह हैं A और B के acceleration, तो पुली के फ्रेम से A और B के बीच के acceleration में एक relationship होना चाहिए, जो अपने ऊपर पहली लखा हुआ है, हैंस कि इन दोनों के बीच यह वाला relationship होना चाहिए, क्योंकि इनके acceleration equivalent opposite होने चाहिए, magnitude में बराबर होने चाहि एक दूसरे के अपोजट होने चाहिए, यह अपोजट वेक्टर होने चाहिए, यह अपोजट वेक्टर होने चाहिए, तो using this relationship, क्या दिखाई देगा आपको, आपको दिखाई देगा, A A minus A P is equal to minus of A B minus A P, which means, which means, इस minus को इधर ले गया, यह minus A B बना, इसको मैं इधर ले आया है, और इसको मैं इधर ले गया, और इसको मैं इधर ले गया, which means, acceleration of pulley, acceleration of pulley is equal to, acceleration of A plus acceleration of B divided by 2, यह सिखा मैंने, the acceleration of pulley ground frames is ground frames a acceleration of a plus ground frames a acceleration of b divided by two acceleration of pulley is from ground frame acceleration of A plus acceleration of B divided by 2. Find acceleration of pulley, width direction. If this is the acceleration from ground frame of the two bodies, give me the acceleration of pulley. If this is acceleration of A and B, give me the acceleration of pulley with direction. Acceleration of pulley, what would be the acceleration of pulley? Say, acceleration of pulley is A A plus A B by 2. A A plus 1, then A B minus 2. I will do that. Hence, acceleration of pulley, acceleration of pulley is 1 minus 2 by 2, which is minus 1 by 2, which is 0.5 meter per second square. Minus sign is saying, the pulley is not coming down. Hence, in this question, the acceleration of pulley, will be in downward direction. It may happen, but it may happen. So, the acceleration of pulley is 0.5 meter per second square. It will be in downward direction and it will become a failure. Simple as that. So, the acceleration of pulley is 0.5 meter per second square is 0.5 meter per second square is 0.5 meter per second square is 0.5 meter per second square. Sub短 of pulley is 5. तो माल लेते हैं, situation कुछ ऐसी है, कि ये कुई block है, A, जिसका mass मुझे नहीं पता, और ये एक fixed pulley से connected है, और फिर एक mobile pulley है, जो दो लोगों से connected है, और ये mobile pulley में दो block है, माल लेते हैं, this block is of 2 kg mass, and this block is of 1 kg mass, ऐसा, चिक, this is of 2 kg mass, and this is of, this is of 1 kg mass, चिक के जी, ऐसा है, and the question says, this 2 kg walla is going downward with an acceleration of 2 meter per second square, and 1 kg walla is going downward with an acceleration of 1 meter per second square, there is no friction anywhere, find the mass of block A. find mass of block A. there is no friction anywhere, right, this is, pulleys are maskless, obviously, pulleys are maskless, there is no friction anywhere, तो find the mass of A. क्या करेंगे, कैसे करें? क्या हम ये वाला पुली के एक्सेलेशन निकाले हैं, सबसे पहले छूटते ही, तो ये जो पुली है, इसका acceleration आजाएगा, downward direction में कितना? 2 plus 1 3, 3 by 2, 1.5 meter per second square, तो this pulley is moving as of now, downward with an acceleration of 1.5 meter per second square, है ना? तो क्या ये ब्लॉक भी, उसी acceleration से चलेगा, क्योंकि एकी दागे से बंद हुँ है, हम देख रहे हैं, तो ये जो ब्लॉक है, ये राइट वोर डिरेक्शन में जा रहा है, वे देख रहे हैं, acceleration of 1.5 meter per second square, यहां तक समझ माना चाहिए, अगर ये जो थ्रेड है, अगर मालने इसमें टेंशन है T, और T, तो इस थ्रेड में टेंशन कितना? 2T, 2T, एस थ्रेड में टेंशन कितना 2T, क्यों एसा क्यों? क्यों कि? बहोँ, बहोँ, इसा क्यों? वेख तो समझ ही नहीं है बात, इधर T, तो तूटी, 3T कर लेते हैं रो? बहोँ, बहोँ, हमें तो ही बताई कि वाती के तूम कियो तो हमसे पुछा ही नहीं हमको नहीं सोभगा बिल्कुल भी T.T. फिर T.T. कैसे हो गया है तक तो सवझ मारा था मिरको उसका लॉजिक था एक ही दागाई चोल एक ही टेंशन सवझ मारती बात फिर इूपर वॉले में T.T. कैसे हो गया यह logic नहीं है बहलो logic बड़ा मेज़दा भार है logic यह है कि यह जो nou logic यह है कि यह जो pulley है, यह जो pulley है जिसपर आप फारा खेल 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 रहे हो इस pulley की थोड़ा सा अगर मैं इसमें झेंड़िस कर दोना, तो अभी आपकी दूनिया उजड़ जाएगी हाँ, बोलो, शबश, मास का खेल है, तो इसमें टेंशन टी है, इसमें भी टेंशन टी है, और इस विचारी घरीब पुली का मास जीरो है, तो दुनिया में अगर कोई ऐसी चीज हो, जिसका मास जीरो है, और उस पर अगर हम न्यूटन की कोईशन लिखें, जो की हमसे कहती है, समेशन ओफ एफ इस एक्वल टो M इन्टू A, और विचारे किसी घरीब का मास ही जीरो होतो, तो इर्रेस्पेक्टिव ओफ एक्सेलरेशन, summation of forces on such a body must always be zero, irrespective of acceleration, अरिविद्मी, विच मीन्स, जो की काफी घतरनाक है, ए मासलेस बोडी, कैन अचलरेट विदाउट फोर्स, ए मासलेस बोडी, कैने हैंव अनी फाइने अचलरेशन, विदाउट फोर्स, मासलेस बोडी को एक्सेलरेट करने के लिए, फोर्स की जरूवत ही नहीं है, क्योंकि फोर्स की जरूवत हमें केवल तब पढ़ती है, जब बोडी के पास इनर्शिया होता है, इनर्शिया मतलब मास होता है, इनर्शिया का मेजर मास है, force की जरूरत ही क्यों पढ़ रही है क्योंकि body का inertia है आप उसको accelerate करना चाहो कि उसका inertia है इसलिए तो force की जरूरत पढ़ती है अरिवितमी, पर किसी का inertia ही ना हो अगर तो क्यों बिना किसी force के किसी भी acceleration से चल सकता है ये बिल्कुल ऐसा हो कि जैसे current electricity में resistance less star हो तो बिना potential difference के current चलता है इसलिए मैंने वहाँ भी आपको समझाया था कि अगर आप ऐसा समझते हैं कि किसी wire में current चलाने के लिए potential difference की जरूरत होती है तो आप बिल्कुल गलस समझते है क्योंकि ये बात कि इवल तभी valid है जा wire के पास resistance हो अगर wire के पास कोई resistance नहीं है it's a resistance less wire तो कि without any potential difference क्या current चलेगा एक बार धक्का मार दिया electrons को चलते रहेंगे drift velocity रोकल का को उनको अरे विदमे समझ रहो ना मेरी बात correct है hence massless body जो कि obviously theoretical body है massless body zero net force होता है हमेशा massless body के लिए पर हमेशा zero net force होता है तो चुकिए body massless है 2T force इसको नीचे खीच रहा है तो उपर की तरफ किता force होना ही चाहिए 2T hence this question में अगर में छोटा सा change कर देता इस body का कुछ mass दे देता तो फिर आप ये 2T जो कर रहे थे ये सब गड़बड़ हो जा था टूटा टूटा हो जाता फिर सब तो हमें massless है इसलिए इसा हुआ तो ये 2T पहुँच गया और ऐसे यहां भी 2T आगया अगया और अब अगर आप इस body को देखें friction तो है नहीं इसका mass अगर लेले हैं पन capital M तो क्या question बनेगी 2T is equal to capital M into A सबात है बड़ी को देख लेते हैं तो जैसे माल लेते हैं 2KG बड़ी को देख लेते हैं इसका FVD इमाजन करते हैं तो 2KG बड़ी पर फटाओ फटाओ कौन-कौन से forces हैं एक तो 20 नीचे और एक T उपर और उसके काराण ये 2 meter per second square से चल रही है क्या कोशन बनेगी 2KG बड़ी के लिए 20-T बड़ी के लिए 20-T बड़ाबर 2 उसका मास है 2 और एक्सेलरेशन भी है 2 से बड़ी तो T कितना आ गया 16 T की वेल्यों आ गई 16 उठा के या सब से रिउट कर दी मैंने T की वेल्यों 16 और अब मैंने capital M की वेल्यों निकाली हैंस capital M का वेल्यों वोड भी इक्वल टो कितना 2 इंटो 16 डिवाइड़ बाए कितना था वो 1.5 विच इस 3 बाए 2 सही बढ़ा है कितना हो गया 64 बाए 3 विच इस 21.3 KG इसलिए नहीं मान सकते हैं क्योंकि relative motion हो रहा है दोनों के बीच system पूरे को एक system मानने का केवल फायदा तब होता है जब relative motion ना हो रहा हो इसलिए जब मैंने combined fvd बनाया था बार बार चला चला के एक बात बताई थी combined fvd बनाने से पहले हम ensure कर लें relative motion तो नहीं हो रहा है relative motion अगर हो रहा है तो फिर combined fvd से कोई फायदा नहीं होगा बना सकते हो अभी भी equations अभी भी लिख सकते हैं पर उससे कोई फायदा नहीं होगा इसलिए हम combined fvd केवल तब बनाते हैं जब relative motion ना होता हो अधरवाइस कोई पॉइंट नहीं है एना ऐसा है समझ गयो भाई कानी सोंज में आती है ऐसा है चिक तो ये था क्या था ये हमारा ये था हमारा कौन सा कंस्टेंट पुली कंस्टेंट ठीक के जे अब जितने कंस्टेंट अब तक हमने पढ़ ली हैं उन में से सबसे ज़ादा यूसफुल सभी कंस्टेंटों का बाप अब end में आएगा जिसका मैं जिक्र करूंगा जो सबसे ज़ादा यूसफुल है इन सब में से आपको हर question में लगबग लगबग इस last वाला जो constant बताऊंगा उसकी जरूरत आपको पड़ेगी जिसको हम बोलते हैं virtual work virtual work इसको समझ लेते हैं हमारी नईया यही पार लगाएगा virtual work यह आखरी constant है और सबसे अदा उपयोगी है हर question में लगेगा चोटे से चोटे कोईशन न्यूटन लोगा आप इस constant से solve करोगे जो कि एक बहुती चोटी सी बात हमसे कहता है और वो यह है कि जिसे मैं question के तुरू समझा हूँ आपको मान लेते हैं कि परिस्तिती कुछ ऐसी है यह रहा है एक block और इस block से बान दिया मैंने एक धागा ऐसे गया वो ऐसे गया ऐसे घुमा और ऐसे जाकर छट पर पहुंचा और यहां पर इसको बिचारे को बान दिया है ऐसे और फिर एक और पुली जो की movable है यहां पर connect कर रखी है कुछ इस प्रकार से एसे ठीक है और इस movable पुली से एक block ऐसे लटका दिया गया यह B है यह A है ठीक है तो let us just look at this situation तो situation कुछ ऐसी है कि धागा ऐसे चला इस पुली के थू होता वा गया पनीचे गया इस movable पुली से होता वा चत पर मैंने उपर रूफ पर उसको टाई कर दिया है something like this, obviously B और A के motion आपस में जुड़ हुए है, constraint है और अगर B डाउनवर डिरेक्शन में जा रहा है ऐसे, with some acceleration AB, with some velocity VB तो A महराज इस डिरेक्शन में चलेंगे, with some acceleration AA, with some velocity VA, and obviously AB, AA, and VB, VA में संबंद आएगा, जिसको अपन कंस्टेंट बोलेंगे जिके जी, वो संबंद क्या है, उसकी क्या कानी है, अगर आपन उसको समझने कोशिश करें, तो यह virtual work method है, यह बहुती कमाल का काम करता है, और सब relationship में, सभी लोगों में ऐसे oral relationship बता सकता है, उसको थोड़ा सा समझता है Virtual work method एक बहुती छोटी सी बात पर बेज़द है, और वो बात जो है, वो यह है, कि यह जो string है, यह जो string है, चुकि यह string massless है, और inextensible है massless है, और inextensible है, चिक्के जी, तो चुकि string massless है, तो यह कोई kinetic energy नहीं लेगी कभी भी, और चुकि यह inextensible है, तो यह कभी भी इसके इंदर कोई भी potential energy store नहीं होगी, जैसे spring होती, तो spring खिच जाती, तो क्या potential energy store हो जाती है, बिलकुल हो जाती है इसका यह मतलब हुआ, कि अगर यह massless और inextensible string है, तो क्या यह कभी भी net energy में, net energy के point of view से जो communication होगा है, net energy के point of view से जो interaction होगा, क्या वो इसका zero होगा, ना यह energy लेगी, ना energy देगी, सिस्टम को ना यह energy लेगी, ना energy देगी, तो अपन एक काम करें, अपन जबरजस्ती string के द्वारा किया गया, work done निकाल लेगा, तो क्या हो work done हमेशा ही zero आएगा, इसको virtual work केते हैं, जो काम नहीं कर रहा है, उससे जबरजस्ती काम करवा लेते हैं, तो answer तो zero ही आएगा, जो काम कर ही नहीं रहा है, उससे जबरजस्ती उसका work done निकाल लेते हैं, तो answer क्या आएगा जी रो इसलिए इसको बोलते है virtual work जैसे for example इस string में tension है अगर T तो यह T tension इस block पर लग रहा है माल लेते हैं block ने कोई हलका सा displacement किया X A तो tension T ने block पर कितना work done कर दिया T into X A F dot D work done की definition सही है और ऐसे ही यह जो B है यह B अगर नीचे खिसक गया माल लेते हैं X B और यह जो tension थी T और T दोनों मिलकर T और T जो पुली पर लग रही है ऐसे उपर की तरफ और block अगर X B नीचे किसका तो पुली भी X B नीचे किसकी तो इन दोनों tension ने मिलकर block B पर कितना work done किया 2 T tension उपर लग रही है block B X B नीचे जा रहा है कितना work done किया minus 2 T into X B क्या इन दोनों का net work done 0 होने के काराण एक equation बनेगी और वो equation है T into X A minus 2 T into X B बराबर 0 which means X A is equal to 2 times of X B which means A block B block के तुलना में दुग ना खिसकेगा यह अगर 1 cm खिसका तो यह बाईज़ाब 2 cm खिसकेगा यह मतलब हो क्या बिटा नई ने केवल tension का work done निकाला में केवल tension का क्योंकि मुझे मालूम है tension का net work done क्या है 0 है ना tension कहां कहां काम कर सकती यहां यहां और यहां यहां तो यहां तो work done anyway 0 है यह point डिस्प्लेस हुआ तो टेंशन ने यहां कितना work done कर दिया T into X A और टेंशन ने यहां कितना work done कर दिया 2 T into X B with a minus sign Hence T into X A minus 2 T into X B is equal to 0 Hence आपको क्या मिला आपको मिला X A is equal to 2 times of X B आपको क्या मिल जाएगा V A is equal to 2 V B तो आपको क्या मिल जाएगा A A is equal to 2 A B Hence virtual work जो कहता है हमसे वो तीन बातें कहता है virtual work कहता है कि summation of T dot X is equal to 0 Do you understand? क्या कहना चाहरा हो मैं इससा है Likewise summation of T dot V is equal to 0 Do you understand? And similarly summation of T dot A is equal to 0 अब आपको जो चाहिए निकाल लो आपको displacement चाहिए आपको velocity में संबन चाहिए आपको acceleration में संबन चाहिए आपको जो चाहिए कि आप इन तीन संबनों से निकाल सकते है और जो logic है वो यह है कि जबर जस्ती work done करा दिया जाए अगर हम acceleration के बीच relationship को ढूंड सकते हैं निकाल सकते हैं समझ सकते हैं है न भी? ऐसा है चेक एक्जामपल देखते हैं माल लेते हैं इस तरह कि भी परिस्तेती है तो यह बी है and then B is connected via string 1 to this fixed pulley and this movable pulley यह दागा एक है यहां तक फिर यह एक movable pulley और यह दूसरा दागा यहां से यहां तक उसका एक end बी से जोड़ा हूँ और एक end एक और movable pulley पुली है जैसा चत्र में डागा में दिख रहा है और फिर एक और धागा जो की फिर बी से जोड़ा हूँ है और फिर एक block A से जोड़ा हूँ है ऐसा है हैंस इस डाग्रा में एक fixed pulley है दो movable pulley है जैसा कि आपको दिख रहा है और अगर आप imagine करें कि क्या होगा तो माल लेते हैं कि अगर B डाउनवर डिरेक्षन में ऐसे किसी acceleration A B से नीचे आता है तो A क्या होगा अगर B नीचे किसकता है तो A क्या होगा A उपर जाएगा जह बता है ना? यह तो दिख जाएगा between a b and a a what is the relationship between a b and a a seven times relationship seven times कैसे ऐसे माल लेते हैं इस थ्रेड में टेंशन है T तो यह पूरा थ्रेड यहां तक है तो यहां भी टेंशन हो गई T और इस थ्रेड में टेंशन किती गई 2T तो यहां टेंशन कितनी आई 2T इस थ्रेड में टेंशन किती गई 4T तो यहां टेंशन कितनी आई 4T अब अगर साथ 7T in the upward direction. Hence 7T or AB downward direction में है. इसलिए माइनस का साइन आजाएगा और T plus T into AA must be equal to 0. इतना भी लिखने की ज़रूद नहीं actually तो. औरल है क्दम. Hence AA is equal to कितना? AA is equal to 7 times of AB AA is equal to 7 times of AB AA is nothing but 7 times of AB getting? AA is 7 times of AB. Simple as that. तो. जब तli खजाएगा शिर्फिस्य माँय से cerca your अड़ाई धके क्द़र. अड़िए गलिस्थर से wirelessणerem पलूजद झाल झाल मैं लेते हैं ऐसा कुछ situation है दिख रहा है साफ साफ क्या हो रहा है अगें दो लोग है A और B ठीक है दो लोग है A और B और A, A की thread है ये thread यहाँ से चला ये thread यहाँ से जोड़ा हुआ है यहाँ से चला फिर एक fixed pulley इस fixed pulley से घुमा फिर एक और fixed pulley जो A से जोड़ी है फिर एक और fixed pulley जो उधर जोड़ी हुई है और फिर A से जोड़ी एक पुली से होते हुआ B तक ये thread ऐसे आ गया है ना? ऐसा कुछ है ठीक है भई? This is the situation Let us imagine something is happening की B का motion हो रहा है कुछ और उसके corresponding A का motion हो रहा है सो समच के जबब देना You have to find out the acceleration of B Question के रहा है Find acceleration of B Magnitude of acceleration of B चलो Find magnitude of acceleration of B Hello तो tension देखें यहाँ T एक ही थागा है फिर यहाँ T फिर यहाँ T है ना भे? और फिर यह इस में T और इस में T और इस ब्ली पर लगने वाला tension T ऐसा कुछ होगा? सह बात है? ठीक है जी? अगर आप एक को देखें तो A पर जो tension force है उनका जो impact है वो T, T, T और यह T तो एक, दो, तीन, चार 4 T तो horizontal direction में और एक T vertical direction में जैसे for example अगर मैं आपसे कहता A का FVD बना दो आप A का FVD बनाओ तो अगर आप A का FVD बनाते यह A है और A का FVD बनाते तो कहां कहां यहाँ दिखाते tension T यह लग रहा फिर उसके काराण 2T यह लग रहा फिर इसके काराण T इधर और T नीचे ऐसा कुछ होता FVD बनाते क्योंकि पुलीस तो एसे जोड़ी होई ना भी ठीके जी और A के पास acceleration किस डिरेक्शन में ऐसे और ध्यान रखना है आप Vector में Dot Product कर रहे हैं Summation जब T.A कर रहे हैं तो क्या एक Vector Equation है Summation T.A तो क्या यह Vector Equation है इसको 0 कर रहे है तो मैंसलिए समझा रहा हूं ताकि आप यह समझ पा है कि यह वाला जो टेंशन है यह रॉल प्ले नहीं करेगा हैस जब आप Summation T.A A के लिए करेंगे, तो आपको किता दिखाई दे जाएगा 2, 3, 4, 4T इंटू A क्या आप मैंने साथ हैं, समझ रहे हैं, हैंस जब आप T.A के लिए करेंगे, तो आपको दिखाई देगा 4T.A ठीक है जी, correct है, अच्छा जी, हैंस A के लिए जब मैंने समेशन T.A किया, तो मुझे दिखाई दिया 4T इंटू A, साइन कैसा, पॉजिटिव का B पर आजाते हैं, ग्राउंड फ्रेम से अगर आपन B को देखें तो B पर टेंशन लग रही है अपवरर डिरेक्शन लग रही है T, है ना और B का मोशन कैसा होगा? यहीपर गड़र कर जाओगा B का मोशन A के फ्रेम से तो होगा डाउंबर डिरेक्शन में, बट ग्राउंड फ्रेम से लिए लोनो तरह के मोशन होगा, हैंस, अगर B के पास relative acceleration downward direction में है, ऐसा, relative acceleration, किसके relative, A के relative हैंस B को ground से अगर देखें आप, तो B के पास दो तरह के acceleration हो जाएंगे, एक तो ये AR और दूसरा A, जो की A के पास है क्यों क्योंकि A के frame से देखने पर B का acceleration है AR, तो ground frame से देखने पर B का क्या acceleration होगा AR vector plus which is this, plus acceleration of A with respect to ground, which is this hence it would be vector resultant of AR and A, do you understand do you understand, ये catch is question बच्चा AR निकाल के answer छोड़ देगा, अगर बड़ हो जाएगी क्योंकि मैने तो पूछा, मुझे तो magnitude of acceleration of B बताओ, मतलब कहां से बताओ ground frame से बताओ, चिक, अच्छा जी तो अब अगर आप B को देखें, imagine करें, B लटका हुआ हवा में, imagine करें, tension किस direction में है, उपर, और acceleration उसके पास ये दो-दो हैं, और जब आपन T dot A करेंगे, तो क्या आप देखने है, ये वाला acceleration, dot होने के कारण, 0 हो जाएगा, क्याकि मैने ये वाला acceleration दिखाई देगा, कितना minus का T into AR, बराबर 0, hence AR की जो value है, वो आएगी 4A, क्या आप मेरी बात समझे, answer नहीं है 4A, option पहला ही है 4A, पहला option है 4A, आप को गया, वाल मज़ा है, 4A, खतम हो गया, खेल, गलत क्यूं हो गया, क्योंकि ये 4A acceleration तो, एक ए frame से है, और अपने को acceleration बताना है, मतलब किस frame से बता के भाई साब का resultant, hence answer कितना हो गया, root 17A, answer हो गया, AR is 4A, under root of 4A का square, plus A का square, which is root 17A, do you understand, question ने जो पूचा है, acceleration of B, इन दोनों का जो resultant होगा, क्या ये होगा acceleration of B, which is magnitude-wise कितना, this is equal to under root of, कितना, AR का square, plus A का square, AR is like 4A, hence answer कितना हो गया, answer हो गया, root 17A, ये answer है, 99.99% बच्चा गलत कर देगा इसको, पहले तो उसको ये समझ में नहीं आएगा, आप ही गया माल लेते हैं, तो वो कहां तक आ सकता है, यहां तक आ सकता है, यहां तक आ जाएगा, उसके बाद यह छोड़ देगा, और भगव पॉइंट बताया की जब summation t.x, summation t.v, summation t.e कर रहे हो, तो ground frame से हैं यह सारे summation, यह सारे summation किसके frame से हैं, गोदेटके से हैं, क्योंकि हम energy की बात कर रहे हैं, और हम सब जानते है, energy frame-dependent होती है, आहे पात है, हम virtual work method का इस्तामाल कर रहे हैं, और हम ये energy, basically हमने work-done की बात करे, औ और energy of work done frame dependent होते हैं, hence किस frame से कहनी है equation, ground frame से, किस equation से कहनी है, ground frame से, तो ground frame से equation कहेंगे, तो फिर ठीक बैट जाएगा, सौझ माती बाद, correct है, हमने सब तरह के constraint देख लिए है, constraint relationship एक काफी important parameter है, काफी important concept है, और ज्यादतर लोगों को clear नहीं होता है, इसलिए मैंने उसको पूरे detail में लिया है, एक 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 चीज को justify करके समझ लिया है, और मैं उमीद करता हूँ कि इस से आपको exam में कम से कम 2-3 questions का फाइदा होगा ही होगा, अगर आपने आज को ढंक से समझ लिया है, देख लिया है, और अगर आप उसकी relevant practice कर ले, तो आपको 2-3 questions का benefit exam में मिलेगा, ठीक है जी?